Hello दोस्तो, Boss of Financial Bazaar में आपका एक भाफ फिर से स्वागत है आज जैसे कि आपने थमनेल में देख लिया होगा, मिस्स बेक्टर के बारे में बात करने जा रहे हैं किया मिस्स बेक्टर और भी गिरेगा इससे लेटरी बाते करेंगे कब भी इसके चांस है क्योंकि काफी लोग उपर लिवल पर लेके इसे खरीच चुके के बैठ चुके तो यह उसी से लिटी बाती करते हैं बाब बिफोर दाट आप से रुकर्ष करना चाहूंगा हमेशा की तरह है कि आप हमारे जाए लगए बहुत सा फिने शेयर बजार को सब्सक्राइब करिए शेयर करिए फैमली फ्रेंस के साथ अगर आपको डीमेट अकाउंट ओपन कराना है तो आपका फिरी में डीमेट अकाउंट ओपन हो जाएगा यहां डिस्क्रिप्शन में लिंक है इस पर यहां पर आप क्लिक करेंगे आपका फिरी में डीमेट अकाउंट ओपन हो जाए किसके साथ अगर बात कर एक तो काफी बहती है इनका एप्लीकिशन है तो आए वीडियो की तरफ चलते है तो सीधे पहले चलते है मिस्स बेकटर के चाट पर अगर हम देखते हैं देखिये गर्वेट हो देखिने है यहां पर गिरावट हुए है आजकी दिन में लगब़ा 7% की किरावट कह सकते है 5 देस की अगर बात की जया है तो काफी यहांपर गरावट हुई है वन मunnth का वगज चाट पेटर देखे क्योंकि IPO अभी आया है जैसे कि यहां पर आप साब देख सकते है 288 रुपे मंदा 288 के प्राइस पर यहां पर मार्केट में आपको आपने खरीदा था अगर बात करें तो फिर उसके बाद जब यह लिश्ट हुआ था तो आपको लगबग 5.94 अगर में आपको दिखा देता हूं तो लगबग 74% का आपको लिश्ट निग गें दिया था 5.95 रुपीज पर यह आपको लिश्ट होता हुआ अब उस जिन से लिश्ट हुआ था उस जिन से लगवा था आपको यह गिरावट में नजर आ रही है तभी से गिरता जा रहा है तो इसके गिरने का क्या रीजन है देखिए पहली बात तो मिस्स बेक्टर अभी तो को इसके कोई रिजल्ट अभी आया नहीं है जैसे कि अभी रिजन सार्जिया अंगर यहां पर कारी रिजल्ट आते हम देख थे हैं कि इनका फॉफोर्म गशैसा है तो तह वह फी में बात करेंगा क्या है बट आपको में दूसरे चाड़ से एक वान सा चार्ट हाए न चार्ट है तो एक और गगनिती यह आप देख सकते हैं shows की अग तो इसके बाद गराबट हुई थी बहुत अच्छी गराबट हुई थी और इसके बाद देखिए ऐक इस फेज में चला गया था और यहां से करता रहा है बहुत ताइम तर लगभग दो महीने इसने इसने जंप मारी है कि लगभग 22-23% के रिटन्स दे दिया और यहां पर इसका मैक्सिमम हाई है उसे भी बहुत जल्दी है बहुत अच्छा शेयर भी है तो आपको देखिए डरने की कोई जरुवत नहीं है क्यों क्यों मिसिस बेक्टर जो है मिसिस्ट मेसिस बैक्टर काफी बैटरी नented मेरे कंपनी और यही शेयर निया है वाल एक सेक्टर का सबसे बड़ा पावरफुलंव बिजनस है जिसके हम कहते है बिसके गर्टेइनिया बिसक्रां तो शल्सक गर्ड़लेश छे मह åt इने में तो हैं पिर दोबड़ हैं पर देख सकते हैं बड़े काफी कमपनी जानते हैं ब किस तरीकर की यह रोगा फिर सब्सक्राइग है यहाère के गया दें तो यहां पर इसकर कर्सकाई देख सकते मिलगा गिर्सक्राइग कूख कना बीस भाड़ाग ब्रिटेनिया से ज्यादा इसका ना तो मार्केट कैपिटल है एस वल एस नहीं ब्रेंड इतना पॉपुलर है जितना ब्रिटेनिया है बट मिस्स बेक्टर इंडिया में नॉर्स साइड में और काफी अच्छा यहां पर बिजनस करता है तो हम इसे और एस वल एस बहुत सारी क आने की पूरी चांस रखता है बट आपको घबराना नहीं है आप यह शेयर अगर जिसने यहां पर 600 रुपर पर आपने खरीदा है क्योंकि होते हैं रेस को जब हम रेस को पकड़ते हैं और आप किसी रेस में भागते हैं तो ओविसी बात है यहां पर ट्रैप होने की चांस बहुत रहते हैं तो यहां पर लोगोंने काफी खरीदा होगा काफी फसे होंगे तो मैं बताना चाहता हूं कि यह टाइम लगाएगा बहुत शायद एक साल भी लगा सकता है इसमें आने पर और शायद दो महीने बाद इसी लेबल पर आ जाए तो इसलिए आप थोड़ा सा ध्यान देना और थोड़ी बहुत गिरावट और भी हो सकती है क्योंकि हमने क्याम कॉन में भी यहां पर देखा था लगबक यहां पर एक अक्टूबर को आया था और लगातार 20-25 दिन गिरा था और फिर उसके बाद एक लंबे दो महीने के इस पर गया और फिर उसके बाद एक साथ भागाए तो इसी तरीके से मिसिस बेक्टर भी आपको इस तरीके के डेटाइस दे सकता है अगर बात की जाए एनसी हम यहां पर देखते हैं कितने डिलीवरी तो 11,29,166 शेयर मैंदा 40% के डिलीवरी हमें उठाती हुए दिखाई दी है आज के दिन लगबक इसका 52 टूबीक लो है और 28 दिसंबर को इसका 52 भी खाई था जब यहां पर लिश्ट होता हुआ मिन जराए था 624 रुपे का as well as company information की बात की जाए तो देखिए यहां पर कुछ special data नहीं दे रखता क्योंकि company को लिश्ट हुए ज्यादा दिन नहीं हुए है बट यहां पर अगर हम इसकी balance sheet की तरफ तो बहुत सा नजर मारें आप देख सकते हैं अगर हम यहां पर यहां नजर मारते हैं तो देखिए इनके जो reserves है काफी बहतरीन है 198 क्रोड रुपे के reserves लगवग 250 क्रोड के reserves पर company अभी बैटी हुए है यह March के data है अभी का recent का data नहीं है यह March 2020 का data है अगर long term borrowing की बात करें तो लगवग 87 क्रोड रुपे की हैं long term borrowing दिखा रहा है short term borrowing की लगवग 90 क्रोड रुपी के 20 क्रोड रुपी के यहां पर आपको short term borrowing दिखा रहा है अगर हम बात करें cash and cash equivalent लगवग 25 क्रोड रुपे के बास cash and cash equivalent पर अभी बैठे हुए है बट जैसे की हमने shares company है जैसे के Britannia आज की दिन जहां पर market all time high आज दुवारा लगाया था वहां पर गिरी हुई है Britannia तक गिरी हुई है क्योंकि Camcom Card यहां पर यह share गिरा हुआ है तो मिस्स बैक्टर को भी गिरना लाजमी ही था क्योंकि अभी company आई है अच्छे खासे returns दिया है शायद एक Armenian की consolidation phase पर दुबारा जा सकती है और थोड़ी बहुत गिरावट और गहरा सकती है तो इसलिए डरने की ज़रुद नहीं है अच्छा शेयर है FMCG का शेयर है FMCG के शेयर मोशली कारगरी सावित होते है FMCG का डूपता हुआ हमें नजर नहीं आता जैसे कि हमने दूसरे शेयर देखे है ITC को छोड़कर बट ITC भी धीर धीर भाग रहा है इसलिए इसकी तरफ नजर आपने अगर हाई लेवल पर है तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंच शेयर करिएगा इस वले इस कुछ भी एक्टिविटी करने से पहले अपने फाइमें शेयर एडवाजर से पूछ लीज़एगा जो तो थैंक यू सो मच गड़्र जो बॉल्ड लगा रोगस बॉल्स नवड गो जाटिए अटो गार आपने चानल को सब्सक्रा है ना ब्ल्केमिस पूलिएगा घंक यू सो मच गड़्र अट ब्ल्स